हेलो फ्रैंक्स लवट टिप्स यूटूब चैनल में आप सभी का एक बार फिल से धमा के दा स्वागत है दोस्तो आज का वीडियो बहुती इंपोर्टन्ट है उन लोगों के लिए जो देखना चाहते है कि सच्चा प्यार उसका संकेत क्या है निशानिया क्या है दोस्तो इसलिए आज के वीडियो में सच्चे प्यार की सबसे बड़ी निशानी में आपको बताने वाला हूँ दोस्तो सबसे पहले तो ये बाते समझ ले यह वीडियो देखने के बाद ये तीन बाते आपमें आएगे सबसे पहले सच्चे प्यार को पहचान पाओगे दूसरा होगा सामने वाला जूठा प्यार कर रहा है तो उसे पकड़ पाओगी और तीसरा होगा आप भी यह जानकर यह सीख कर किसी से भी सचा प्यार कर पाओगे दोस्तों यह तीनों बाते कोई भी संबंद के लिए कितनी important है यह आप भी जानते हैं इसलिए आप और मैं कोई भी हो यह बाते जानना और सिखना चाहते हैं इसलिए दोस्तों चलिए बीना टाइम गवाए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं तो दोस्तों सच्चे प्यार की सबसे बड़े निशानी है त्याग की भावना यानि कि सेकरिफाइज हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना सेकरिफाइज सेकरिफाइज क्यों कैसे क्या है सब कुछ हम जानेंगे स्टेब बाई स्टेब दोस्तों एक famous English line है सेकरिफाइज इस ग्रेटर देन लव एंड ट्रू लव इस सेकरिफाइज हाँ दोस्तों त्याक की जो भावना है वो प्यार से प्रेम से बड़ा है और सच्चा प्यार इसका मतलब ही होता है सेकरिफाइज करना सामने वाले पाट्नर के लिए कुछ भी कुर्बान करने को तयार है ना दोस्तों बड़े-बड़े लव स्टोरी में क्यों राम सीता हो या तो फिर रादे कृष्णा हो आपने कोई भी और लव स्टोरी देखी होगी उसमें वो दिल जीत जाता है जो अपना सब कुछ कुर्बान कर देता है सामने वाले के लिए त्याक कर देता है सक्रिफाइस कर देता है दोस्तो त्याग की बावना अत्यन पवित्र है त्याग करने वाले पुरुषों ने ही संसार को प्रकाश मान किया है जिसने भी जीवन में त्यागने की बावना का अंगीकार किया है उसने ही उच्च से उच्च अपना रिस्पेक्ट लिया है या तो फिर कुछ अच्छा स्थ सूख होता है दोस्तों ये तो कुछ spiritually बाते हो गई मुझे लगता है हम वापस आते प्यार में जो त्याक की बावना है उसके बारे में दोस्तों यही बाते आपको समधनी है प्यार हो या कहीं पर भी त्याक की बावना बहुत ही बड़ी कहलाती है इसलिए मैं मानता हूँ कि स नहीं नहीं परवा नहीं होती हैं यहां पर इसा समधता हो कि त्याक की बावना है यह बात में यहां पर फोकस करना जाओंगा दियाक करने को कोई चीज की परवान ही होती कि सामने वाला मेरा सब कुछ ले जाएगा नहीं ले जाएगा बस उसे तो उसके उपर इतना प्यार है कि वो सब कि अगर कोई सामने वाला स्वार्थी है तो समझ लीजिए उसमें कोई त्याक्किबावना नहीं और ज्यादा स्वार्थी होना आपके संब्ध के लिए खतरा हो सकता है दोस्तो स्वार्थी होना कैसे देख सकते हैं छोटी छोटी बातों पर या तो फिर कभी कोई के लिए अच्छा नहीं है वह त्याक की बावना नहीं है और सच्चे प्यार की वह बिल्कुल भी निशानी नहीं है क्योंकि दोस्तों आप समझी गए होंगे त्याक की बावना करना मतलब की स्वार्थी ना होना अगर स्वार्थी है तो वह त्याक की बावना नहीं है और अच्छे प्यार की या फिर सच्छे प्यार की निशानी नहीं तो अच्छे प्यार की निशानी नहीं है। दोस्तों मैंने एक वीडियो डाला था लड़की पटाने के चार सटिक तरीके, उसमें अनवर ने वाह गुरू कहके और स्रेयस ने थेंक्यू सो मच ब्रेदर ऐसा करके कॉमेंट्स किये, थेंक्यू दोनों को, तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों फ्रेंड्स, वीडियो को दे झाल झाल